हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है न्यू स्टडी प्लानेट। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप भी अच्छे होंगे और आपकी तैयारियां भी अच्छे से चल रही होंगी। आज की वीडियो में आइए पढ़ते हैं इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र से संबंधित विभिन्न परिभाषाओं के बारे में। अर्थशास्त्र से संबंधित जितनी भी परिभाषाएं हैं सबको इसमें कवर करने का प्रयास किया है हमने, तो पूरा वीडियो बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, अर्थशास्त्र की परिभाषा के संबंध में अर्थशास्त्रियों के बीच बहुत ज़्यादा विवाद है। कीन्स ने तो यहाँ तक कह दिया कि राज्य अर्थव्यवस्था ने परिभाषाओं से अपना गला घोंट लिया है। जूथन ने कहा कि अर्थशास्त्र एक अपूर्ण विज्ञान है। जूथन ने कहा कि अर्थशास्त्र एक अपूर्ण विज्ञान है, इसलिए इसे निश्चित सीमा के भीतर रखना अत्यंत ही कठिन काम है। प्रारंभ से लेकर अब तक अर्थशास्त्र की जो भी परिभाषाएँ उपलब्ध हैं उन्हें हम सुविधा के लिए चार भागों में बांट सकते हैं। तो सबसे पहले कौन सा भाग लेते हैं? सबसे पहले लेते हैं धन संबंधी परिभाषाओं को। क्लासिकल अर्थशास्त्री खासकर Adam Smith, J B Say senior, J S Mill द्वारा दी गई परिभाषाओं को इस वर्ग में हम शामिल करेंगे। एडम स्मिथ ने क्या कहा? एडम स्मिथ ने कहा कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। इन्होंने अपनी पुस्तक का नाम भी an inquiry into the nature and causes of wealth of nation रखा। ठीक है। एडम स्मिथ ने कहा कि राष्ट्रों के धन के स्वरूप तथा कारणों की जांच करना ही अर्थशास्त्र की विषय सामग्री है। जॉन स्टुअर्ट मिल ने कहा कि राजनीतिक अर्थशास्त्र का संबंध धन के स्वभाव, उसके उत्पादन और वितरण के नियमों से है। अर्थशास्त्र मनुष्य से संबंधित धन का विज्ञान है। उसी प्रकार जे बी से ने कहा कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो धन का अध्ययन करता है। इसकी बहुत सारी आलोचनाएँ हुई। धन का विज्ञान जो कहा क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने, आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी प्रमुख आलोचनाएँ हैं। सबसे पहले क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने केवल उन्हीं भौतिक वस्तुओं के लिए धन का प्रयोग किया जिन्हें देखा या स्पर्श किया जा सकता था। इसलिए अर्थशास्त्र के अध्ययन में सिर्फ उन्हीं लोगों को शामिल किया जो ऐसी वस्तुओं जैसे सोना, चांदी आदि से संबंधित थे। बाकी मनुष्यों की आर्थिक क्रियाओं को नज़रअंदाज किया गया। दूसरी चीज़, धन संबंधी दृष्टिकोण के कारण अर्थशास्त्र की परिभाषा अत्यंत ही संकुचित हो गई। जर्मनी के ऐतिहासिक परंपरा के अर्थशास्त्रियों एवं अनेक समाज सुधारकों व राजनीतिज्ञों ने जैसे रस्किन, कार्लाइल, बर्क आदि ने धन के विज्ञान के रूप में अर्थशास्त्र की परिभाषा की बहुत ही ज़्यादा कड़ी आलोचना की तथा इसे स्वार्थी और अंधकारपूर्ण विषय, निकृष्ट विज्ञान आदि कहकर संबोधित किया। निकृष्ट विज्ञान समझ सकते हैं आप, निकृष्ट विज्ञान कहकर संबोधित किया।
सच कहा जाए कि इन परिभाषाओं की सबसे बड़ी कमजोरी यह रही है कि इसमें धन को ही अर्थशास्त्र का प्रधान लक्ष्य बना दिया गया तथा यह भुला दिया गया कि धन साधन है, साध्य नहीं। साध्य तो है मनुष्य और उसकी संतुष्टि। इसीलिए निष्कर्ष निकला कि एडम स्मिथ की धन संबंधी अर्थशास्त्र की परिभाषा को स्वीकार नहीं किया जा सकता। उसके बाद आती है भौतिक कल्याण संबंधी परिभाषाएँ। भौतिक कल्याण संबंधी परिभाषाएँ, इसमें नियो क्लासिकल अर्थशास्त्रियों जैसे मार्शल, पीगू, कैनन आदि द्वारा दी गई परिभाषाओं को शामिल किया जा सकता है। क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने जब धन के विज्ञान के रूप में अर्थशास्त्र की परिभाषाएँ दी तो इसका क्षेत्र ही संकुचित नहीं हुआ, बल्कि यह शास्त्र घृणा का विषय बन गया। इसकी वजह से साधन साध्य बन गया और साध्य साधन। इस प्रकार के दृष्टिकोण में आमूल परिवर्तन की आवश्यकता थी, क्योंकि धन तो केवल साधन मात्र है, साध्य तो है मानव कल्याण। इसी को ध्यान में रखते हुए लगभग सौ वर्ष पश्चात मार्शल ने कल्याण संबंधी अर्थशास्त्र की परिभाषा दी। मार्शल ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ economics में अर्थशास्त्र की परिभाषा कुछ इस प्रकार से दी। राजनैतिक अर्थशास्त्र अथवा मानव जाति के साधारण व्यापार का अध्ययन है। यह व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं के उस भाग की जांच करता है जिसका निकट संबंध कल्याण के भौतिक साधनों की प्राप्ति तथा उनके उपभोग से है। मार्शल की परिभाषा में कुछ चीज़ें ध्यान देने योग्य हैं, जैसे मानवीय कल्याण पर ज़्यादा बल दिया इन्होंने, जीवन के साधारण व्यवसाय संबंधी क्रियाओं का अध्ययन, भौतिक कल्याण का अध्ययन, व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों कार्यों पर बल, समाज में रहने वाले मनुष्यों की भौतिक कल्याण से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन। उसके बाद मार्शल के बाद कैनन ने भी अपनी परिभाषा दी। कैनन ने भी मार्शल का समर्थन किया और निम्नलिखित परिभाषा दी। कौन सी परिभाषा दी कैनन ने? राजनैतिक अर्थशास्त्र का उद्देश्य उन सामान्य कारणों की व्याख्या करना है जिन पर मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर है। इसकी बहुत सारी आलोचनाएँ भी हुई। आर्थिक क्रियाओं का साधारण तथा असाधारण में बांटना अनुचित है, क्योंकि मार्शल ने ऐसा कोई आधार प्रस्तुत नहीं किया जिससे साधारण एवं असाधारण क्रियाओं के बीच भेद स्पष्ट किया जा सके। इसके अलावा रॉबिन्स ने कहा कि अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान नहीं है बल्कि मानव विज्ञान है। इसका संबंध जंगल में रहने वाले सन्यासी से भी उतना ही है जितना कि समाज में जीवन यापन करने वाले कृषक यानी किसान से। मार्शल की परिभाषा अर्थशास्त्र के अध्ययन को अनेक वर्गों में विभाजित करती है, पर उनका विश्लेषण प्रस्तुत नहीं करती। ये भी एक आलोचना है।
अर्थशास्त्र का कल्याण के साथ संबंध स्थापित करना उचित ही नहीं है। अगली आलोचना है मार्शल की परिभाषा की सबसे ज़्यादा कटु आलोचना रॉबिन्स ने की है और उसने कहा कि अर्थशास्त्र एक वास्तविक विज्ञान है, आदर्श विज्ञान नहीं। कौन सी चीज़ कल्याणकारी है, कौन नहीं, यह नीति शास्त्र का विषय है, अर्थशास्त्र का नहीं। अगली जो आलोचना है, मार्शल ने यह कहकर अर्थशास्त्र को संकुचित कर दिया कि इसके अंतर्गत सिर्फ समाज के अंदर रहने वाले व्यक्तियों का ही अध्ययन किया जाएगा, समाज के बाहर के मनुष्यों की आर्थिक क्रियाओं का नहीं। सबसे बड़ी कमजोरी यही साबित हुई मार्शल की परिभाषा की। उसके बाद पीगू ने भी अपनी परिभाषा दी। पीगू ने क्या कहा? पीगू ने अपनी परिभाषा में कुछ भिन्नता दिखाई मार्शल की परिभाषा की अपेक्षा। जहां मार्शल ने भौतिक कल्याण की बात की थी तो पीगू ने आर्थिक कल्याण की बात की। क्या परिभाषा दी पीगू ने, देखते हैं। पीगू ने कहा कि अर्थशास्त्र आर्थिक कल्याण का विषय है। आर्थिक कल्याण से हमारा तात्पर्य सामाजिक कल्याण के उस भाग से है जिसे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मुद्रा के मापदंड से संबंधित किया जा सकता है। पीगू की धारणा अर्थशास्त्र को व्यावहारिक विज्ञान के रूप में सामने लाती है, परंतु इनकी परिभाषा भी उन्हीं दोषों से युक्त थी जिन दो दोषों से मार्शल की परिभाषा दूषित थी। जैसे मार्शल के भौतिक और अभौतिक साधनों के बीच अंतर करना तो संभव भी था, पर पीगू के आर्थिक और अनार्थिक कल्याण के बीच विभाजन रेखा खींचना तो बिल्कुल असंभव ही है। दूसरी बात, पीगू ने कहा कि अर्थशास्त्र के अंतर्गत सामाजिक कल्याण के उसी भाग को सम्मिलित करते हैं जिसे मुद्रा द्वारा मापा जा सके। ऐसे में तो वस्तु विनिमय वस्तु विनिमय पर आधारित अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र के क्षेत्र से बाहर ही हो जाएगी। ठीक है, आगे है सीमितता या फिर दुर्लभता संबंधी दृष्टिकोण या परिभाषा जिसको रॉबिन्स ने परिभाषित किया। सन 1932 में रॉबिन्स की एक पुस्तक आई, an essay on the nature and significance of economic science. इसके पहले के अर्थशास्त्रियों ने अर्थशास्त्र की परिभाषा तथा विषय सामग्री के संबंध में कोई क्रमबद्ध तथा निश्चित विवेचन प्रस्तुत नहीं किया था। मार्शल की परिभाषा का सबसे बड़ा दोष ही रॉबिन्स के लिए रास्ता बना। मार्शल ने कहा था कि अर्थशास्त्र उन्हीं मनुष्यों की क्रियाओं का अध्ययन करता है जो समाज में रहते हैं, उनका अध्ययन नहीं करता जो समाज से बाहर रहते हैं। इतना ही नहीं, अर्थशास्त्र समाज में रहने वाले व्यक्तियों की सभी क्रियाओं का अध्ययन नहीं करता, बल्कि केवल भौतिक साधनों से संबद्ध या आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन ही करता है पीगू के अनुसार। ये किसने कहा है? पीगू ने कहा है, जो कि एक नियो क्लासिकल अर्थशास्त्री हैं, मार्शल के समर्थक। अब रॉबिन्स के सामने चुनौती थी कि वह अर्थशास्त्र की ऐसी परिभाषा प्रस्तुत करे जो इसे सामाजिक शास्त्र की संकीर्णता की चारदीवारी से बाहर निकाल सके तथा मानवीय विज्ञान के रूप में विस्तृत स्वरूप दे सके, जो सभी मनुष्यों, चाहे वो समाज में रहते हों या समाज से बाहर, की सभी क्रियाओं, चाहे वो आर्थिक हों, अनार्थिक हों, भौतिक साधनों से संबद्ध हो या फिर अभौतिक साधनों से संबद्ध, के एक पहलू जो कि चुनाव यानी चॉइस से संबंध रखता है का अध्ययन कर सके।
और फिर रॉबिन्स ने ऐसी परिभाषा दी जो अपेक्षाकृत अधिक वैज्ञानिक और विश्लेषणात्मक है। रॉबिन्स मानवीय कल्याण को दो भागों में विभाजित नहीं करते। रॉबिन्स के अनुसार रॉबिन्स ने अपनी परिभाषा दी अर्थशास्त्र की। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो साध्यों, एंड्स तथा वैकल्पिक उपयोग वाले सीमित साधनों के संबंध के रूप में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। रॉबिन्स का दृष्टिकोण मानव व्यवहार की निम्न विशेषताओं पर आधारित है, जैसे साध्य अनेक हैं और साध्यों की पूर्ति के लिए साधन सीमित हैं, फिलहाल साधनों के वैकल्पिक उपयोग संभव हैं। प्रोफेसर फिलिप विकस्टीड ने लिखा कि अपने सबसे विस्तृत अर्थ में अर्थशास्त्र साधनों के प्रयोग तथा इस प्रयोग में उत्पन्न होने वाले नुकसानों के सामान्य सिद्धांत का अध्ययन करता है। क्लासिकल और नियो क्लासिकल अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं की अपेक्षा आधुनिक अर्थशास्त्रियों यानी रॉबिन्स, विकस्टीड, प्रोफेसर मिसेज और सैमुअल्सन आदि की परिभाषाएँ काफ़ी वैज्ञानिक हैं, जो कि अर्थशास्त्र के एक जो कि अर्थशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित करती हैं। अब आइए रॉबिन्स की परिभाषा का मूल्यांकन कर लेते हैं, यानी आलोचना के बारे में चर्चा कर लेते हैं। कुछ आधारों पर रॉबिन्स की परिभाषा की आलोचना की जाती है, जैसे सभी प्रकार की अर्थव्यवस्था में ये लागू नहीं होता, साध्यों के संबंध में तटस्थता का दावा जो रॉबिन्स ने किया वो गलत है, अर्थशास्त्र को आदर्श विज्ञान न मानना भ्रामक है और रॉबिन्स द्वारा निगमन विधि पर अधिक बल दिया गया है। प्रोफेसर पीगू ने कहा कि अर्थशास्त्र प्रकाश दर्शक विज्ञान न होकर एक फलदायक विज्ञान है, इसलिए अर्थशास्त्री साध्यों के प्रति तटस्थ नहीं रह सकता, अन्यथा अर्थशास्त्र केवल सिद्धांतों का बोझ बन जाएगा। उसके बाद आवश्यकता विहीनता संबंधी परिभाषा का नंबर आता है। चलिए देख लेते हैं जिसको प्रतिपादित किया प्रोफेसर जे के मेहता ने। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के अर्थशास्त्र विभाग के भूतपूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर जे के मेहता ने, जिन्हें भारतीय दार्शनिक संन्यासी अर्थशास्त्री कहा जाता है, आर्थिक क्रियाओं के उद्देश्य को एक नया रूप, फलस्वरूप अर्थशास्त्र को एक नया दृष्टिकोण देने का प्रयास किया है, जो पाश्चात्य अर्थशास्त्रियों के मतों से सर्वथा भिन्न है, जो सर्वथा भारतीय है तथा जिसमें भारतीय संस्कृति, धर्म तथा नैतिकता का विशुद्ध प्रतिनिधित्व हुआ है। प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार अर्थशास्त्र एक विज्ञान है जो मानवीय व्यवहार की इच्छा रहित अवस्था या इच्छा विहीनता की स्थिति तक पहुँचने के साधन के रूप में अध्ययन करता है। प्रोफेसर जे के मेहता का मानना है कि इच्छाओं से मुक्ति पाना ही आर्थिक समस्या है। बहुत सी बातों में प्रोफेसर जे के मेहता रॉबिन्स का समर्थन करते हैं, परंतु फिर भी रॉबिन्स और उनके दृष्टिकोण में कुछ अंतर है, जिसको आइए देख लेते हैं। जैसे प्रोफेसर रॉबिन्स अधिकतम संतोष के लक्ष्य को पूर्व पूर्व निश्चित मानते हैं, इसलिए अर्थशास्त्र उनके अनुसार तटस्थ विज्ञान है। इसके विपरीत जे के मेहता मानते हैं कि उद्देश्य का निर्धारण स्वयं मनुष्य द्वारा होता है, इसलिए अर्थशास्त्र एक आदर्श विज्ञान है।
जहाँ रॉबिन्स के अनुसार आवश्यकताओं में वृद्धि के द्वारा संतुष्टि में वृद्धि की जा सकती है, जबकि जे के मेहता के अनुसार आवश्यकताओं में कमी के द्वारा ही संतुष्टि की स्थिति प्राप्त की जा सकती है। रॉबिन्स का दृष्टिकोण निकटदर्शी है, जबकि जे के मेहता का दृष्टिकोण दूरदर्शी है। जे के मेहता की आलोचना भी हुई है। जो जे के मेहता ने अर्थशास्त्र की परिभाषा दी है उसकी आलोचनाएं भी हुई हैं। जैसे प्रोफेसर जे के मेहता का दृष्टिकोण, प्रोफेसर जे के मेहता के दृष्टिकोण की आलोचना इस आधार पर की जाती है कि उनका अर्थशास्त्र एक काल्पनिक तथा असाधारण मनुष्य तक सीमित है, क्योंकि सामान्य व्यक्ति समाज में रहता है जो अधिकतम सुख के बारे में सोचता ही नहीं। Professor J K Mehta professor J K Mehta ने अनावश्यक रूप से अर्थशास्त्र को धर्म और दर्शन शास्त्र से जोड़ दिया है। यदि जे के मेहता का दृष्टिकोण स्वीकार कर लिया जाए तो अर्थशास्त्र का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि जब आवश्यकताएं कम होंगी तो आर्थिक क्रियाएं भी तो कम होंगी, फिर अर्थशास्त्र के अध्ययन की बात ही क्यों उठेगी। अब अर्थशास्त्र की कुछ अन्य परिभाषाएं हैं, इनको भी देख लीजिए। जैसे बोल्डिंग के अनुसार अर्थशास्त्र आर्थिक परिणामों का वैज्ञानिक अध्ययन है। हिक्स ने क्या कहा? हिक्स ने भी परिभाषा दी अर्थशास्त्र की। हम यह कह सकते हैं कि मानव व्यवहार का वह विशिष्ट पहलू जिसका अर्थशास्त्र अध्ययन करता है, व्यवसाय से संबंधित मानव व्यवहार है। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो व्यावसायिक कार्यकलापों का अध्ययन करता है। फाइनल में निष्कर्ष क्या निकला कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र वह मानवीय व्यवहार का अध्ययन है जो एक तरफ साधनों के आवंटन से संबंधित है, जिससे आर्थिक कल्याण में वृद्धि अधिकतम तक हो सके, तथा दूसरी ओर जो इससे भी अधिक जरूरी है, साधनों के स्वयं वृद्धि से संबंधित है, जिससे आर्थिक कल्याण में वृद्धि की क्रिया प्रावैगिक रूप से निरंतर चलती रहे।